इस लेक्चर में हिस्ट्री या सोशल साइंस के कुछ जो इम्पोर्टेंट जो होते हैं, सन होते हैं, डेट्स होते हैं इनमें, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे लिखा है डब्ल्यूटीओ की स्थापना 1 जनवरी 1995 में और इसका मुख्यालय है जेनेवा। तो डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी 1995 में, मुख्यालय जेनेवा है। और डब्ल्यूटीओ की स्थापना 1 जनवरी 1995, मुख्यालय इसका जेनेवा है। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह में हुआ था। जो फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी है, इसकी स्थापना सोलह में हुआ था। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह में हुआ था। और असीरगढ़ का युद्ध, असीरगढ़ का जो युद्ध था वो 1601 में हुआ था। असीरगढ़ का जो युद्ध था वो 1601 में हुआ था और ये अकबर के द्वारा लड़ा गया अंतिम युद्ध है। असीरगढ़ का जो युद्ध है वो 1601 ईस्वी में और अकबर द्वारा लड़ा गया अंतिम युद्ध है। प्लासी का युद्ध ये सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में लॉर्ड क्लाइव व सिराजुद्दौला के बीच लड़ा गया था। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में लॉर्ड क्लाइव व सिराजुद्दौला के बीच में लड़ा गया था। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में लॉर्ड क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच लड़ा गया था। नेक्स्ट है बक्सर का युद्ध। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में अंग्रेजों और मीर कासिम शुजाउद्दौला के बीच एवं अहमद शाह के बीच लड़ा गया था। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में अंग्रेजों और मीर कासिम शुजाउद्दौला एवं अहमद शाह के बीच में लड़ा गया था। अंग्रेजों और मीर कासिम शुजाउद्दौला एवं अहमद शाह के बीच बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में लड़ा गया था। वांडीवास का युद्ध, वांडीवास का युद्ध 1760 ईस्वी में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच को पराजित कर दिया था। वांडीवास का युद्ध जो है वो 1760 ईस्वी में लड़ा गया था और इसमें अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को पराजित कर दिया था। वांडीवास का युद्ध 1760 ईस्वी में इसमें अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को पराजित कर दिया था। इसमें है गंगा लहरी पंडित जगन्नाथ की रचयिता है। गंगा लहरी पंडित जगन्नाथ की, गंगा लहरी पंडित जगन्नाथ की। अकबरनामा अबुल फजल, अकबरनामा अबुल फजल, अकबरनामा अबुल फजल। रामचरितमानस तुलसीदास, रामचरितमानस तुलसीदास, रामचरितमानस तुलसीदास। हुमायूं नामा गुलबदन बेगम, हुमायूं नामा गुलबदन बेगम, हुमायूं नामा गुलबदन बेगम।
बीबी का मकबरा औरंगज़ेब के द्वारा बनवाया गया था सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में। बीबी का मकबरा औरंगज़ेब के द्वारा सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में। बीबी का मकबरा औरंगज़ेब औरंगज़ेब के द्वारा सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में। आरामबाग की स्थापना, जो आरामबाग की स्थापना बाबर के द्वारा हुई थी 1526 ईस्वी में। आरामबाग की स्थापना बाबर किया था, कब किया था? 1526 ईस्वी में किया था। आरामबाग की स्थापना बाबर ने किया था 1526 में किया था। इसके बाद शेर शाह का मकबरा, तो शेर शाह का मकरा मकबरा है पंद्रह सौ उनतालीस से पैंतालीस ईस्वी में। शेर शाह का मकबरा कब है? पंद्रह सौ उनतालीस से पैंतालीस के बीच में। शेर शाह का मकबरा पंद्रह सौ उनतालीस से पैंतालीस के बीच में बनाया गया था। डच महल केरल में है, पुर्तगालियों द्वारा बनाया गया था पंद्रह सौ सत्तावन में। डच महल केरल में है, पुर्तगालियों के द्वारा बनवाया गया था पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। डच महल केरल में है, पुर्तगालियों द्वारा बनवाया गया था और पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। पुराना किला दिल्ली में है, ये शेर शाह सूरी के द्वारा बनवाया गया था और ये इसका निर्माण हुआ था 1540 से 45 के बीच में। पुराना किला दिल्ली में है और इसका जो निर्माण करवाया था शेर शाह सूरी ने करवाया था और इसको जो बनने में टाइम लगा था 1540 से 44 में। पुराना किला दिल्ली में है, इसको बनवाया था शेर शाह सूरी ने 1540 से 45 ईस्वी में। अकबर का मकबरा, अकबर का मकबरा 1613 ईस्वी में जहांगीर के द्वारा बनवाया गया था। अकबर का मकबरा 1613 में जहांगीर के द्वारा बनवाया गया था। अकबर का मकबरा 1613 ईस्वी में जहांगीर के द्वारा बनवाया गया था। हिमालय की जो ऊंचाई है 8850 किलोमीटर है। हिमालय की जो ऊंचाई है 8850 किलोमीटर है। हिमालय की जो ऊंचाई है 8850 किलोमीटर है। केटू गाडविन आस्टिन जो केटू है, जो इंडिया का है, वो हिमालय तो पूरे वर्ल्ड का है। केटू आस्टिन गाडविन आस्टिन जो केटू है, ये इंडिया का हाईएस्ट पर्वत शिखर है, है। तो इसकी ऊंचाई जो है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह किलोमीटर है, आठ हज़ार छः सौ ग्यारह kilometre. K two Godwin Austen K two की जो ऊंचाई है, इसकी ऊंचाई आठ हज़ार छः सौ ग्यारह किलोमीटर, आठ हज़ार छः सौ ग्यारह किलोमीटर गाडविन आस्टिन केटू की ऊंचाई है। भारत में सिंचाई के साधन, भारत में सिंचाई के साधन में कुआँ व नलकूप पचपन दशमलव नौ परसेंट कुआँ और नलकूप है। तालाब छः दशमलव एक परसेंट, नहर इकतीस दशमलव चार परसेंट, अन्य स्रोत छः दशमलव छः परसेंट। कुआँ और नलकूप पचपन दशमलव नौ परसेंट, कुआँ और व नलकूप पचपन दशमलव नौ परसेंट, तालाब छः दशमलव एक परसेंट, नहर इकतीस दशमलव चार परसेंट, नहर इकतीस दशमलव छः चार परसेंट, तालाब छः दशमलव एक परसेंट, अन्य स्रोत छः दशमलव छः परसेंट, अन्य स्रोत छः दशमलव छः परसेंट। तो भारत में सिंचाई के साधन में क्या हुआ? कुआँ और नलकूप पचपन दशमलव नौ परसेंट, तालाब छः दशमलव एक परसेंट, नहर इकतीस दशमलव चार परसेंट, अन्य स्रोत छः दशमलव छः परसेंट। विश्व का सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र, विश्व का जो सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र है, मतलब सबसे ज़्यादा सिंचाई जिस क्षेत्र में होती है, चाइना जो सबसे नंबर वन पे है इक्कीस परसेंट के साथ, इक्कीस प्रतिशत के साथ चाइना है जो कि नंबर वन पे है, इक्कीस प्रतिशत क्षेत्र यहाँ यहाँ पे सिंचित है, इसका सिंचाई होती है इक्कीस प्रतिशत भाग पे। और भारत में बीस दशमलव दो प्रतिशत भाग पे सिंचाई होती है। तो विश्व का सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र जो है वो चीन है, इक्कीस दशमलव इक्कीस प्रतिशत के साथ चाइना जो है वो सबसे ज़्यादा सिंचित क्षेत्र है। भारत जो है बीस दशमलव दो परसेंट भारत का जो एरिया है वो सिंचित है। तो विश्व की सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र चीन है। चीन की जो सिंचित क्षेत्र की परसेंटेज है वो इक्कीस परसेंट है और भारत का बीस दशमलव दो परसेंट सिंचित क्षेत्र है, जो सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र है वो पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है। भारत में कुल क्षेत्र का इक्यावन परसेंट कृषि है। जो भारत में कुल क्षेत्रफल का इक्यावन परसेंट कृषि है, जितना भी क्षेत्रफल है उसका इक्यावन परसेंट कृषि होती है। तांबा जो है, तांबा का उत्पादन मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड। तांबा का उत्पादन मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड इन जगहों पे होती है। तांबा का उत्पादन मध्य प्रदेश में, झारखंड, राजस्थान में और झारखंड में होता है। जस्ता उत्पादन में प्रथम राज्य राजस्थान है। जस्ता उत्पादन में प्रथम राज्य राजस्थान है। जस्ता उत्पादन में प्रथम राज्य राजस्थान है। कोयला झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा इन जगहों पे सर्वाधिक पाया जाता है। कोयला झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा इन जगहों पे सर्वाधिक पाया जाता है। कोयला झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा इन जगहों पे सर्वाधिक पाया जाता है। प्रथम श्रेणी का कोयला एंथ्रेसाइट है। प्रथम श्रेणी का कोयला एंथ्रेसाइट है। कोयला झारखंड, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा इन जगहों पे सबसे ज़्यादा पाया जाता है। प्रथम श्रेणी का कोयला प्रथम श्रेणी का जो कोयला है वो एंथ्रेसाइट है। प्रथम श्रेणी का कोयला एंथ्रेसाइट। भारत में सर्वाधिक सबसे अधिक बॉक्साइट उत्पादन करने वाला राज्य उड़ीसा है। भारत में सबसे अधिक बॉक्साइट उत्पादन करने वाला राज्य उड़ीसा है। भारत में सबसे अधिक बॉक्साइट उत्पादन करने वाला राज्य उड़ीसा है। तो कोयला में जो है झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा जो कोयले का उत्पादन है। और स्वर्ण उत्पादन में प्रथम राज्य कर्नाटक है 98 परसेंट के साथ। स्वर्ण उत्पादन में जो प्रथम राज्य है वो कर्नाटक है 98 परसेंट जो है सबसे ज़्यादा स्वर्ण उत्पादन कर्नाटक में होता है। स्वर्ण उत्पादन में प्रथम राज्य कर्नाटक है, यहाँ पे 98 परसेंट स्वर्ण उत्पादन होता है। पेट्रोलियम उत्पादन करने वाले क्षेत्र, पेट्रोलियम उत्पादन करने वाले क्षेत्र असम, डिगबोई, असम, गुजरात और महाराष्ट्र। असम, गुजरात, महाराष्ट्र, असम, गुजरात, महाराष्ट्र, ये सब जो है पेट्रोलियम उत्पादन करने वाले क्षेत्र हैं। असम में क्या होता है, डिगबोई, असम के अंदर जो जगह है उसमें डिगबोई है, सुरमा घाटी है, ये असम के अंदर जगह है जहाँ पे पेट्रोलियम उत्पादन होता है। डिगबोई, सुरमा घाटी असम में है, डिगबोई, सुरमा घाटी असम में। गुजरात में खंभात, अंकलेश्वर गुजरात में, खंभात, अंकलेश्वर गुज, गुजरात में, खंभात, अंकलेश्वर गुजरात में। मुंबई हाई जो है महाराष्ट्र में है, मुंबई हाई जो है वो महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र के मुंबई हाई नाम के जगह पे जो है तेल का उत्पादन किया जाता है। इसके बाद देखेंगे नाबार्ड का नाम स्थापना। तो नाबार्ड का नाम जो होता है, पूरा नाम होता है National Bank for Agriculture and Rural Development. National Bank of for Agriculture and Rural Development, ये नाबार्ड का फुल फॉर्म है। इसको National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD का फुल फॉर्म है। नाबार्ड की स्थापना जो है हर्ष कुमार भावला ने किया था। नाबार्ड की स्थापना हर्ष कुमार भावला ने, हर्ष कुमार भावला ने जो है हर नाबार्ड की स्थापना किया था। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण बैंक 12 जुलाई 1982 में जो शुरुआत हुई थी। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण बैंक जो है इस नाबार्ड को हिंदी में बोलते हैं राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण बैंक। 12 जुलाई 1982, 12 जुलाई 1982 में राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना हुई थी। 12 जुलाई 1982 में राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना हुई थी 12 जुलाई 1982 में। और नाबार्ड में कुछ चीज़ें हैं, 18 महीने के लिए जो ऋण दिया जाता है वो सात वर्ष मध्यकालीन ऋण दिया जाता है। जो मध्यकालीन ऋण दिया जाता है वो 18 महीने सात वर्ष के लिए दिया जाता है नाबार्ड के द्वारा। जो मध्यकालीन ऋण है वो 18 महीने सात वर्ष के लिए दिया जाता है और अल्पकालीन ऋण है वो 18 महीने के लिए दिया जाता है। अल्पकालीन ऋण है वो 18 महीने के लिए जा, दिया जाता है। मध्यकालीन ऋण है वो 18 महीने सात वर्ष के लिए दिया जाता है। मध्यकालीन ऋण 18 महीने सात वर्ष के लिए, मध्यकालीन ऋण 18 महीने सात वर्ष के लिए और अल्पकालीन ऋण जो है वो 18 महीने के लिए दिया जाता है। अल्पकालीन ऋण जो है वो 18 महीने के लिए दिया जाता है। तो मध्यकालीन ऋण है वो 18 महीने सात वर्ष के लिए, अल्पकालीन ऋण है वो 18 महीने के लिए दिया जाता है। भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई थी? भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना 1 जुलाई सन 1955 ईस्वी में हुई थी। भारतीय जो स्टेट बैंक है उसकी स्थापना 1 जुलाई सन 1955 ईस्वी में हुआ था। राष्ट्रीय जो भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना 1 जुलाई 1955 में हुआ था। 1 जुलाई 1955 में भारतीय स्टेट बैंक 1955 में 1 जुलाई 1955 में भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना हुई थी। बाबर जो युद्ध लड़ा था उसमें पानी पानीपत का युद्ध है। सत्रह मार्च 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था। पानीपत का युद्ध 17 मार्च 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच लड़ा गया था। पानीपत का युद्ध 17 मार्च 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच लड़ा गया था। खानवा का युद्ध, खानवा का युद्ध जो है 1527 में पंद्रह सौ सत्ताईस में बाबर और राणा सांगा के बीच में लड़ा गया था। खानवा का युद्ध 1527 में बाबर और राणा सांगा के बीच लड़ा गया था। चंदेरी का युद्ध 1528 में मेदिनी राय और बाबर के बीच में लड़ा गया था। चंदेरी का युद्ध 1528 ईस्वी में बाबर और मेदिनी राय के बीच में लड़ा गया था। खानवा का युद्ध 1527 में राणा सांगा और बाबर के बीच में लड़ा गया था। खानवा का युद्ध 1527 में बाबर और राणा सांगा के बीच में लड़ा गया था। चंदेरी का युद्ध 1528 में मेदिनी राय और बाबर के बीच में लड़ा गया था। घाघरा का युद्ध पंद्रह में महमूद लोदी और बाबर के बीच में लड़ा गया था। बाबर और घाघरा का युद्ध पंद्रह में महमूद लोदी और बाबर के बीच में लड़ा गया था। पंद्रह में घाघरा का युद्ध बाबर और महमूद लोदी के बीच लड़ा गया था।
शेर शाह दिल्ली पर शासन कब से कब तक किया था? तो शेर शाह ने दिल्ली पर शासन 1540 से 45 ईस्वी तक किया था। शेर शाह दिल्ली पर शासन 1540 से 45 ईस्वी तक किया था। जो 1540 से 45 ईस्वी तक शेर शाह दिल्ली पर शासन किया था। 1809 में बैंक ऑफ़ बंगाल की स्थापना हुई थी। 1809 में बैंक ऑफ़ बंगाल की स्थापना हुई थी। 1809 में बैंक ऑफ़ बंगाल की स्थापना हुई थी। 1840 में बैंक ऑफ़ बॉम्बे 1840 में बैंक ऑफ़ बॉम्बे की स्थापना हुई थी। 1840 में बैंक ऑफ़ बॉम्बे। अठारह में बैंक ऑफ़ मद्रास अठारह में bank of Madras. Bank of Madras की जो स्थापना थी अठारह में हुई थी। बारहवीं पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2017 तक थी। बारहवीं पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2017 तक थी। बारहवीं पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2017 तक थी। 1545 में कालिंजर के किले किले का घेरा डाला गया था। 1545 में कालिंजर के किले का घेरा डाला गया था। 1545 में ये कालिंजर का, के किले का घेरा डाला गया था शेरशाह के द्वारा। 1545 में कालिंजर के किले का घेरा डाला गया था शेरशाह के द्वारा। सत्रह में मयूर सिंहासन नादिर शाह लूट कर ईरान ले गया। सत्रह में मयूर सिंहासन नादिर शाह लूट कर ईरान ले गया। सत्रह में मयूर सिंहासन नादिर शाह लूट कर ईरान ले गया। हल्दी घाटी का युद्ध 15 जून 1576 में। हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 में। हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 में हुआ था। 18 जून 1576 में महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में हुआ था। हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 में महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में हुआ था। महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में 18 जून 1576 में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। हुमायूं और शेरशाह के बीच के द्वारा, के बीच लड़े गए युद्ध जो हैं, पंद्रह में चौसा का युद्ध 1540 में कन्नौज का युद्ध। तो हुमायूं और शेरशाह के बीच लड़ा गया युद्ध है पंद्रह में चौसा का युद्ध, पंद्रह में चौसा का युद्ध हुमायूं और शेरशाह के बीच का लड़ा गया युद्ध है। पंद्रह में चौसा का युद्ध 1540 में कन्नौज का युद्ध हुमायूं और शेरशाह के बीच लड़ा गया था। 1540 में कन्नौज का युद्ध 1540 में कन्नौज का युद्ध।
हुमायूं और शेरशाह के बीच में है 1540 में कन्नौज का युद्ध। पंद्रह में दास प्रथा का अंत अकबर ने किया था। पंद्रह में दास प्रथा का अंत अकबर ने किया था। पंद्रह में दास प्रथा का अंत अकबर ने किया था। पंद्रह में दास प्रथा का अंत अकबर ने किया था। पंद्रह में दास प्रथा का अंत अकबर ने किया था। 1605 ईस्वी में अकबर की मृत्यु हो गई थी। 1605 ईस्वी में अकबर की मृत्यु हो गई थी। 1605 ईस्वी में अकबर की मृत्यु हो गई थी। जहांगीर का जन्म पंद्रह में हुआ था। जहांगीर का जन्म पंद्रह में हुआ था। जहांगीर का जन्म पंद्रह में हुआ था। जहांगीर द्वारा विजित राज्य कंधार, मेवाड़, अहमदनगर, कांगड़, ये सब जहांगीर द्वारा विजित राज्य हैं। कंधार, मेवाड़, अहमदनगर, कांगड़ जहांगीर द्वारा विजित राज्य हैं। कंधार, मेवाड़, अहमदनगर, कांगड़ जहांगीर के द्वारा विजित राज्य हैं। औरंगज़ेब के द्वारा दक्षिण भारत में जो विजित राज्य हैं, बीजापुर, गोलकुंडा बीजापुर और गोलकुंडा औरंगज़ेब के द्वारा दक्षिण भारत में जो विजित राज्य हैं बीजापुर और गोलकुंडा, बीजापुर और गोलकुंडा। औरंगज़ेब के द्वारा दक्षिण भारत में बीजापुर और गोलकुंडा नाम जो जगह है, इसको लूटा मतलब इसे विजय प्राप्त किया था बीजापुर में और गोलकुंडा में। औरंगज़ेब ने दक्षिण भारत में जो है विजय प्राप्त किया था। दीन इलाही धर्म अट्ठा पंद्रह सौ बयासी में अकबर के द्वारा चलाया गया था। दीन इलाही धर्म पंद्रह सौ बयासी में अकबर के द्वारा चलाया गया था। दीन इलाही धर्म पंद्रह सौ बयासी में अकबर के द्वारा चलाया गया था। दास प्रथा का अंत अंत पंद्रह सौ बासठ में किया गया था। दास प्रथा का अंत पंद्रह सौ बासठ में किया गया था। दास प्रथा का अंत पंद्रह सौ बासठ में किया गया था। जजिया कर समाप्त पंद्रह में हुआ था। जजिया कर समाप्त पंद्रह में हुआ था। जजिया कर समाप्त पंद्रह में हुआ था। फतेहपुर सीकरी की स्थापना राजधानी को आगरा से फतेहपुर सीकरी स्थानांतरित पंद्रह में हुआ था। फतेहपुर सीकरी की स्थापना राजधानी को आगरा से फतेहपुर सीकरी स्थानांतरित पंद्रह में हुआ था। पंद्रह में क्या हुआ था? फतेहपुर सीकरी की स्थापना और राजधानी को आगरा से फतेहपुर सीकरी की स्थानांतरण हुआ था।
इबादत खाने की स्थापना 1575 ईस्वी में हुआ था। इबाद ये भी सारे अकबर के द्वारा ही हुए हैं। इबादत खाने की स्थापना 1575 ईस्वी में हुआ था। इबादत खाने की स्थापना 1575 ईस्वी में हुआ था। इबादत खाने में सभी धर्मों को अनुमति 1578 ईस्वी में दिया गया था। इबादत खाने में सभी धर्मों की अनुमति 1578 ईस्वी में दिया गया था। इबादत खाने में सभी धर्मों की अनुमति, धर्मों को अनुमति 1578 ईस्वी में दिया गया था। मजहर की घोषणा पंद्रह में हुआ था। मजहर की घोषणा पंद्रह में हुआ था। मजहर की घोषणा पंद्रह में हुआ था। पंद्रह में 1579 मजहर की घोषणा पंद्रह में हुआ था। ये सब अकबर के द्वारा ही है। इलाही संवत का शुरुआत पंद्रह में हुआ था। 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 राजधानी लाहौर स्थानांतरित जो है पंद्रह में हुआ था। राजधानी लाहौर स्थानांतरित पंद्रह में हुआ था। राजधानी लाहौर स्थानांतरित पंद्रह में हुआ था। राजधानी लाहौर स्थानांतरित पंद्रह में हुआ था। अकबर को हरम दल से मुक्ति पंद्रह ईस्वी में, अकबर को हरम दल से मुक्ति पंद्रह ईस्वी में, अकबर को हरम दल से मुक्ति पंद्रह ईस्वी में मिला था। अब मराठा का देखेंगे यहाँ पे। शिवाजी का जन्म 30 अप्रैल 1627 में हुआ था। शिवाजी का जन्म 30 अप्रैल 1627 में हुआ था। 30 अप्रैल 1627 को शिवाजी का जन्म हुआ था। शिवाजी का सिंहासनारोहण सोलह ईस्वी में हुआ था। शिवाजी का सिंहासनारोहण सोलह ईस्वी में हुआ था। शिवाजी का सिंहासनारोहण सोलह ईस्वी में हुआ था। तो यहाँ पे दिख रहा है पानीपत का तृतीय युद्ध। पानीपत का जो तृतीय युद्ध है वो मराठों और अब्दाली के बीच में लड़ा गया था। मराठों और अब्दाली के बीच में लड़ा गया था। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तृतीय युद्ध लड़ा गया था। पानीपत का तृतीय युद्ध मराठों और अब्दाली के बीच में चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ, चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तृतीय युद्ध मराठों और अब्दाली के बीच में लड़ा गया था। तो यहाँ पे देखेंगे यूरोपीय शक्ति का आगमन। यूरोपीय शक्ति का आगमन में पुर्तगालियों ने भारत में व्यापार चौदह सौ अट्ठानबे में आरंभ किया था। पुर्तगालियों ने भारत में व्यापार चौदह सौ अट्ठानबे में आरंभ किया था। पुर्तगालियों ने भारत में व्यापार चौदह सौ अट्ठानवे अट्ठानबे में व्यापार आरंभ किया था।
अंग्रेज़ों ने भारत में व्यापार 1600 ईस्वी में स्टार्ट किया था। अंग्रेज़ों ने भारत पर व्यापार 1600 ईस्वी में स्टार्ट किया था। अंग्रेज़ों ने भारत में व्यापार 1600 ईस्वी में स्टार्ट किया था। डच भारत में व्यापार 1602 ईस्वी में, डच भारत में व्यापार 1602 ईस्वी में डच भारत में व्यापार करने आए थे। तो डच भारत में व्यापार करने कब आए थे? 1602 ईस्वी में। पुर्तगाली, अंग्रेज़, डच, डेनिश, फ्रांसीसी, स्वीडिश, ये सीरीज़ है जो यूरोपी, यूरोपियन आए थे इंडिया में। तो पहले पुर्तगाली आए थे, उसके बाद अंग्रेज़ आए थे, उसके बाद डच आए थे, उसके बाद डेनिश आए थे, उसके बाद फ्रांसीसी आए थे, उसके बाद स्वीडिश आए थे। इसको इस इस तरीके से भी याद कर सकते हैं। P A D D F S, P means पुर्तगाली, ए मीन्स अंग्रेज़, डी मीन्स डच और डे मीन्स डेनिश और एफ़ मीन्स फ्रांसीसी, एस मीन्स स्वीडिश। तो P A D D F S, P A D D F S पुर्तगाली, अंग्रेज़, डच, डेनिश, फ्रांसीसी, स्वीडिश। पुर्तगाली, अंग्रेज़, डच भारत में व्यापार करने 1602 ईस्वी में आए थे। डच भारत में व्यापार करने 1602 ईस्वी में आए थे। डच भारत में व्यापार करने 1602 में आए थे। पुर्तगाली, अंग्रेज़, डच, डेनिश, फ्रांसीसी, स्वीडिश। पुर्तगाली, अंग्रेज़, डच, डेनिश, फ्रांसीसी, स्वीडिश। शिवाजी का के मंत्री परिषद में अष्ट प्रधान कौन कौन से थे? पेशवा, आमात्य, मंत्री, सुमंत, सचिव, पंडित राव, सेनापति, न्यायाधीश, ये सब आठ थे जो शिवाजी के मंत्री परिषद में अष्ट प्रधान थे। पेशवा अलग है, आमात्य उसके बाद मंत्री, सुमंत, सचिव, पंडित राव, सेनापति, न्यायाधीश और शिवाजी, सॉरी, ये सब थे अष्ट प्रधान थे। पेशवा, आमात्य, मंत्री, सुमंत, सचिव, पंडित राव, सेनापति, न्यायाधीश, ये सभी थे जो अष्ट प्रधान थे। पेशवा, आमात्य, मंत्री, सुमंत, सचिव, पंडित राव, सेनापति, न्यायाधीश, ये सब थे जो शिवाजी के मंत्री परिषद में अष्ट प्रधान थे। अब शिवाजी के दो विजय, रायगढ़ और कोंकण में शिवाजी ने विजय प्राप्त किया था। रायगढ़ और कोंकण में शिवाजी ने विजय प्राप्त किया था। रायगढ़ और कोंकण में शिवाजी ने विजय प्राप्त किया था, रायगढ़ और कोंकण में। उसके बाद डेनिश भारत आए 1616 ईस्वी में, डेनिश भारत आए। और जैसे P A D day F S, तो D day F, P A D day मतलब कि ये पहले आ गए डी डे डेनिश, उसके बाद एफ एस आ रहा है, फ्रांसीसी आ रहे हैं। तो डेनिश भारत आए 1616 ईस्वी में, डेनिश भारत आए 1616 ईस्वी में, डेनिश भारत आए 1616 ईस्वी में। फ्रांसीसी भारत आए सोलह ईस्वी में, फ्रांसीसी भारत आए सोलह ईस्वी में। फ्रांसीसी भारत कब आए? सोलह ईस्वी में।
भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में हुई थी। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में हुई थी। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में हुई थी। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में हुई थी। सत्रह सौ उनचास ईस्वी में फ्रांसीसियों की सहायता से चांदा साहब और अनवरुद्दीन की लड़ाई हुई थी और जिसमें चांदा साहब विजयी हो गए थे। अंबर में ये लड़ाई हुई थी। सत्रह सौ उनचास में फ्रांसीसियों की सहायता से चांदा साहब और अनवरुद्दीन की लड़ाई हुई थी, जिसमें चांदा साहब विजयी हुए थे। यह लड़ाई अंबर में हुई थी। सत्रह सौ उनचास ईस्वी में फ्रांसीसियों की सहायता से सत्रह सौ उनचास ईस्वी में सत्रह सौ उनचास, सत्रह सौ उनचास ईस्वी में फ्रांसीसियों की सहायता से चांदा साहब और अनवरुद्दीन की लड़ाई हुई थी। इसमें चांदा साहब विजयी हुए थे और अंबर के, और इसमें क्या है कि अंबर में लड़ाई हुई थी जिसमें कि चांदा साहब की विजय हुई थी। सत्रह सौ बावन में मोहम्मद अली अंग्रेज़ों की सहायता से कर्नाटक का नवाब बना। सत्रह सौ बावन में मोहम्मद अली अंग्रेज़ों की सहायता से कर्नाटक के नवाब बने। सत्रह सौ बावन में मोहम्मद अली अंग्रेज़ों की सहायता से कर्नाटक के नवाब बने। सत्रह सौ बावन ईस्वी में मोहम्मद अली अंग्रेज़ों की सहायता से कर्नाटक के नवाब बने। सत्रह सौ बावन, सत्रह सौ बावन, सत्रह सौ बावन में मोहम्मद अली अंग्रेज़ों की सहायता से कर्नाटक के नवाब बने। लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में बना। लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर जनरल सत्रह सौ अट्ठानवे सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर जनरल बना। सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर जनरल बना। सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर जनरल बना। सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर जनरल बना। पिंडारियों के सरदार पिंडारियों के सरदार कौन था? आमिर खां था, काशिम खा, कासिम खां था, वासिल था, वासिल मोहम्मद था। पिंडारी पिंडारी के सरदार कौन कौन थे? आमिर खां था, कासिम खां था, वासिल मोहम्मद था। पिंडारी के सरदार कौन कौन थे? आमिर खां था, कासिम खां था, वासिल मोहम्मद था। पिंडारियों के सरदार कौन कौन थे? आमिर खां, कासिम खां और वासिल मोहम्मद। पिंडारियों के सरदार कौन कौन थे? आमिर खां, कासिम खां और वासिल मोहम्मद। ये सब आमिर खां, कासिम खां, वासिल मोहम्मद, ये तीनों पिंडारियों के सरदार थे।
हेस्टिंग्स ने पिंडारियों का दमन करने के लिए एक लाख तेरह हजार सैनिकों की नियुक्ति किया था और तीन सौ तोपों की विशाल सेना तैयार की थी। हेस्टिंग्स ने पिंडारियों के दमन करने के लिए एक लाख तेरह हजार सैनिकों तथा तीन सौ तोपों की विशाल सेना तैयार की थी। हेस्टिंग्स ने पिंडारियों का दमन करने के लिए एक लाख तेरह हजार सैनिकों और तीन सौ तोपों की विशाल सेना तैयार की थी। अब यहाँ पे देखेंगे कि कुछ गवर्नर जनरल बने थे जो इंडिया में लॉर्ड विलियम बेंटिक 1533 से 35, 1533 से 35 लॉर्ड विलियम बेंटिक, 1533 से 35 लॉर्ड विलियम बेंटिक, 1533 से 35 लॉर्ड विलियम बेंटिक थे जो भारत के गवर्नर जनरल बने थे। 1835 से 36, 1835 से 36 एक साल ही रहे थे ये। 35 से 36, 1835 से 36 sir Charles Metcalfe, sir Charles Metcalfe 1835 से 36 ईस्वी तक जो गवर्नर जनरल बने थे भारत के। तो सर चार्ल्स मेटकॉफ 1835 से 36 ईस्वी में भारत के गवर्नर जनरल बने थे। सर चार्ल्स मेटकॉफ 1835 से 36 में। ऑकलैंड, ऑकलैंड 1836 से 42 ईस्वी में, ऑकलैंड 1836 से 42 ईस्वी में भारत के गवर्नर जनरल बने थे। ऑकलैंड 1836 से 42 ईस्वी में भारत के गवर्नर जनरल बने थे। ऑकलैंड 1832, 1836 से 42 ईस्वी में, 1836 से 42 ईस्वी में, 1836 से 42 ईस्वी में ऑकलैंड जो है इतने समय तक ये भारत के गवर्नर जनरल थे। 1836 से 42 ईस्वी तक ऑकलैंड भारत के गवर्नर जनरल थे। एलन बरो, एलन बरो क्या है? 1842 से 44 ईस्वी तक, 1842 से 44 ईस्वी तक एलन बरो भारत के गवर्नर जनरल थे। 1842 से 44 ईस्वी तक, 1842 से 44 ईस्वी तक एलन बरो, एलन बरो 1842 से 44 ईस्वी तक एलन बरो भारत के गवर्नर जनरल थे। विलियम विल्बरफोर्स बर्ड 1844 ईस्वी में भारत के गवर्नर जनरल बने, ये इसी साल थे। William Wilbur, Wilberforce Bird, William Wilberforce Bird 1844 ईस्वी में, विलियम विल्बरफोर्स बर्ड 1844 ईस्वी में भारत के गवर्नर जनरल बने। विलियम विल्बरफोर्स बर्ड 1844 ईस्वी में भारत के गवर्नर जनरल बने। विलियम विल्बरफोर्स बर्ड 1844 ईस्वी में भारत के गवर्नर जनरल बने।
Sir Henry Hardinge sir Henry Hardinge 1844 से 48 ईस्वी में, सर हेनरी हार्डिंग 1844 से 48 ईस्वी में, सर हेनरी हार्डिंग 1844 से 48 ईस्वी में, सर सर हेनरी हार्डिंग 1844 से 48 ईस्वी तक भारत के गवर्नर जनरल बने थे। सर हेनरी हार्डिंग 1844 से 48 ईस्वी तक भारत के गवर्नर जनरल बने थे। Earl of Dalhousie, Earl of Dalhousie जो है 1848 से छप्पन ईस्वी तक भारत के गवर्नर जनरल बने थे। 1848 से अठारह सौ छप्पन ईस्वी तक 1848 से छप्पन ईस्वी तक अर्ल ऑफ़ डलहौजी भारत के गवर्नर जनरल बने थे। 1848 से अठारह सौ छप्पन ईस्वी तक 1848 से अठारह सौ छप्पन ईस्वी तक अर्ल ऑफ़ डलहौजी भारत के गवर्नर जनरल बने थे। 1848 से अठारह सौ छप्पन ईस्वी तक 48 से छप्पन, अड़तालीस से छप्पन ईस्वी तक अर्ल ऑफ़ डलहौजी भारत के गवर्नर जनरल बने थे। अठारह सौ छप्पन से अट्ठावन ईस्वी तक लॉर्ड केनिंग लॉर्ड केनिंग जो है अठारह सौ छप्पन से अट्ठावन, छप्पन से अट्ठावन लॉर्ड केनिंग भारत के जनरल, गवर्नर जनरल बने थे। अठारह सौ छप्पन से अट्ठावन ईस्वी तक लॉर्ड केनिंग केनिंग भारत के गवर्नर जनरल बने थे। नोट में है 1833 के पूर्व गवर्नर जनरल का नाम बंगाल का गवर्नर जनरल था। 1833 के पूर्व के गवर्नर जनरल का नाम बंगाल का गवर्नर जनरल था। 1833 के पूर्व के गवर्नर जनरल का नाम बंगाल का गवर्नर जनरल था। लॉर्ड क्लाइव के विजय क्या है? लॉर्ड क्लाइव के विजय हैं अर्काट पे विजय और ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति बढ़ाना। लॉर्ड क्लाइव के विजय क्या है? अर्काट पे विजय और ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति को बढ़ाना। लॉर्ड क्लाइव के विजय क्या है? अर्काट का विजय और ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति को बढ़ाना। लॉर्ड क्लाइव के विजय क्या है? अर्काट पर विजय और ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति को बढ़ाना। लॉर्ड क्लाइव की विजय क्या है? ईस्ट इंडिया शक्ति को अर्काट की विजय और ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति को बढ़ाना। अर्काट की विजय और ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति को बढ़ाना। तो लॉर्ड क्लाइव के विजय कौन कौन से हो जाएँगे? अर्काट की विजय और ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति को बढ़ाना। कुछ घास के मैदान है यहाँ पे, देश, नाम और अर्थ उसका क्या होता है। उत्तरी अमेरिका में प्रेयरी घास मैदान है। उत्तरी अमेरिका में प्रेयरी घास मैदान है, इसे खुला वृक्ष रहित क्षेत्र भी बोलते हैं। उत्तरी अमेरिका में प्रेयरी घास का मैदान है, इसे खुला वृक्ष रहित भी बोलते हैं। इसका अर्थ होता है खुला वृक्ष रहित। उत्तरी अमेरिका में प्रेयरी घास का मैदान है और इसका अर्थ होता है खुला वृक्ष रहित क्षेत्र। अगला है दक्षिण अमेरिका अर्जेंटीना। दक्षिण अमेरिका अर्जेंटीना में पंपास घास का मैदान है। दक्षिण अमेरिका अर्जेंटीना में पंपास घास का मैदान है। इसका अर्थ होता है चौरस क्षेत्र।
दक्षिण अमेरिका में पंपास घास का मैदान होता है, इसका अर्थ है चौरस क्षेत्र। दक्षिण अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका अर्जेंटीना में पंपास घास का मैदान है, इसका अर्थ होता है चौरस क्षेत्र। ऑस्ट्रेलिया में डाउन है घास का मैदान, ऑस्ट्रेलिया में डाउन घास का मैदान है, ऑस्ट्रेलिया में डाउन घास का मैदान है, ऑस्ट्रेलिया में डाउन घास का मैदान है। इसका अर्थ होता है खुला ऊँचा नीचा ढालू वृक्ष रहित प्रदेश। और दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड है, दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड है, दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड है, इसका अर्थ होता है डच भाषा में खुला मैदान। यूरेशिया में स्टेपी है और ये घास का मैदान है। यूरेशिया में स्टेपी है, यूरेशिया में स्टेपी है, ये घास का मैदान है। अंटार्कटिका की खोज में गए भारतीय दल के सदस्य 21 थे। अंटार्कटि अंटार्कटिका के खोज में गए भारतीय दल के सदस्य 21 थे। अंटार्कि अंटार्कटिका की खोज में गए भारतीय दल के सदस्य 21 थे। शिवाजी का जन्म 1630 ईस्वी में शिवनेरी में हुआ था और मृत्यु 1680 ईस्वी में रायगढ़ फोर्ट में हुआ था। शिवाजी का जन्म 1630 ईस्वी में शिवनेरी में हुआ था और मृत्यु 1680 में रायगढ़ फोर्ट में हुआ था। शिवाजी का जन्म 1630 ईस्वी में शिवनेरी में हुआ था और मृत्यु 1680 ईस्वी में रायगढ़ फोर्ट में हुआ था। शिवाजी का जन्म सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी, सॉरी, शिवाजी का राज्यारोहण सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में रायगढ़ में हुआ था। शिवाजी का राज्यारोहण सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में रायगढ़ में हुआ था। शिवाजी का राज्यारोहण सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में रायगढ़ में हुआ था। बादशाह गुलबदन बेगम, अच्छा सॉरी, मुगल वंश, मुगल वंश के जो जो शॉर्ट फॉर्म होता है बादशाह होता है बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। बादशाह B H A J S A, B H A J S A Bhajsa, Babur, Humayun, Aurangzeb, Jahangir, Shahjahan, Babur, Humayun, Aurangzeb, Jahangir, Shahjahan. तो ये मुगल वंश के शॉर्ट फॉर्म है बादशाह। फतेहपुर सीकरी की स्थापना पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में अकबर के द्वारा हुआ था। फतेहपुर सीकरी की स्थापना पंद्रह सौ इकहत्तर में अकबर के द्वारा हुआ था। पानीपत का द्वितीय युद्ध हेमचंद्र और विक्रमादित्य के बीच में हुआ था। हेमू और अकबर के बीच में हुआ था। पंद्रह सौ पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में पानीपत का द्वितीय युद्ध हेमचंद्र और विक्रमादित्य के बीच में हुआ था। हेमू जिसे बोलते हैं। पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में, पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में, पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत का द्वितीय युद्ध हेमचंद्र और विक्रमादित्य, हेमू और अकबर के बीच में हुआ था।
कन्नौज अथवा बिलग्राम का युद्ध, कन्नौज अथवा बिलग्राम का युद्ध 17 मई 1540 में हुआ था। कन्नौज अथवा बिलग्राम का युद्ध 17 मई 1540 ईस्वी में हुआ था। कन्नौज अथवा बिलग्राम का युद्ध 17 मई 1540 ईस्वी में हुआ था। और संयुक्त राष्ट्र के छह अंग कौन कौन से होते हैं? संयुक्त राष्ट्र के छह अंग होते हैं सुरक्षा परिषद, सुरक्षा परिषद, सुरक्षा परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। थर्ड है महासभा, महासभा, महासभा। फोर्थ है सचिवालय, सचिवालय, सचिवालय। फाइव है सामाजिक परिषद, समाज, सामाजिक परिषद, सामाजिक परिषद। और सिक्स है न्यायिकता परिषद, न्यायिकता परिषद, न्यायिकता परिषद। सात टापुओं का नगर Mahim, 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 Worli, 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 Parel, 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 Mazagaon, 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 Bombay, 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 Little Colaba, Little Colaba, Little Colaba और कोलाबा, कोलाबा, कोलाबा। ये सात टापुओं का नगर है, सात टापुओं का नगर। शिवाजी द्वारा लगाए गए कर, ये दो कर हैं, चौथ, चौथ, चौथ। दूसरा है सरदेशमुखी, सरदेशमुखी, सरदेशमुखी। धन विधेयक को चौदह दिनों तक, चौदह दिनों तक, चौदह दिनों तक रोक सकते हैं। धन विधेयक को चौदह दिनों तक रोक सकते हैं। वर्तमान में लोकसभा के सदस्यों की निर्वाचित संख्या 245, 245, 245 है। वर्तमान में लोकसभा में निर्वाचित सदस्यों की संख्या 245 है। अधिकतम संख्या जो इनकी होती है दो सौ बावन होती है। दो सौ बावन, दो सौ बावन, दो सौ बावन इनकी अधिकतम संख्या निर्वाचित सदस्यों की हो सकती है लोकसभा में। इसमें 12 सदस्य राष्ट्रपति मनोनीत करता है। इसमें क्या है, 12 सदस्य राष्ट्रपति मनोनीत करता है। 12 सदस्य राष्ट्रपति मनोनीत करता है। संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति को उसको कार्यों के संपादन व सलाह हेतु मंत्रिपरिषद होता है। संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन व सलाह हेतु मंत्रिपरिषद होता है। संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन व सलाह हेतु मंत्रिपरिषद होते हैं। अनुच्छेद 111 केवल यह कहता है कि यदि राष्ट्रपति विधेयक लौटाना चाहता है तो विधेयक को उसे प्रस्तुत किए जाने के बाद शीघ्र लौटा देगा। अनुच्छेद 111 केवल यह कहता है कि यदि राष्ट्रपति विधेयक लौटाना चाहता है तो वह विधेयक को उसे प्रस्तुत किए जाने के बाद शीघ्र लौटा देगा। अनुच्छेद 111 यह कहता है कि यदि राष्ट्रपति विधेयक लौटाना चाहता है तो विधेयक को उसे प्रस्तुत किए जाने के बाद शीघ्र लौटा दे, देगा। जेबी वीटो शक्ति का प्रयोग ज्ञानी जैल सिंह जैल सिंह ने किया था उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। जेबी वीटो शक्ति का प्रयोग ज्ञानी जैल सिंह ने उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में किया था। जेबी वीटो शक्ति का प्रयोग ज्ञानी जैल सिंह ने उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में किया था, जो संसद द्वारा पारित हुआ था। अनुच्छेद तिरसठ के अनुसार भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरसठ के अनुसार, अनुच्छेद तिरसठ के अनुसार भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरसठ के अनुसार भारत का एक राष्ट्रपति होगा। आयकर सर्वप्रथम 1950 में लगाया गया। आयकर सर्वप्रथम 1950 में लगाया गया था। आयकर आयकर सर्वप्रथम 1950 में लगाया गया था। बाबर का जो कार्यकाल था 1526 से 30, 1526 से 30, 1526 से 30 बाबर का कार्यकाल था 1526 से 30। हुमायूं का कार्यकाल 1530 से छप्पन, हुमायूं का कार्यकाल जो था 1530 से छप्पन था। हुमायूं का कार्यकाल 1530 से छप्पन, हुमायूं का कार्यकाल 1530 से छप्पन था। हुमायूं का कार्यकाल 1530 से छप्पन तक था। अकबर जो है 1556 से 1605 तक इसका कार्यकाल था। हुमायूं का 1530 से छप्पन, 1530 से छप्पन हुमायूं, 1530 से छप्पन हुमायूं, अकबर 1556 से 1605, अकबर 1556 से 1605, अकबर 1556 से 1605। जहांगीर 1605 से 1627, जहांगीर 1605 से 1627, जहांगीर 1605 से 1627, जहांगीर 1605 से 1627। शाहजहां 1627 से सोलह सौ सत्तावन इसका कार्यकाल था। शाहजहां सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ सत्तावन, शाहजहां सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ सत्तावन, शाहजहां सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ सत्तावन। औरंगज़ेब सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात, औरंगज़ेब सत्रह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात, सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात, औरंगज़ेब सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात। शेर शाह, जिसे शेर खां भी बोलते हैं, पंद्रह से पंद्रह सौ चालीस से पैंतालीस तक इसका कार्यकाल था। शेर खां का कार्यकाल या शेर शाह जिसे कहते हैं, पंद्रह सौ चालीस से पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी तक, पंद्रह सौ चालीस से पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी तक शेर शाह का कार्यकाल था। पंद्रह सौ चालीस से पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी तक शेर शाह का कार्यकाल था। वास्को डी गामा भारत आया पंद्रह सौ अट्ठानवे में आया था। वास्को डी गामा भारत आया पंद्रह सौ अट्ठा चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डी गामा भारत आया। चौदह सौ अट्ठानवे में Bharat Vasco Vasco da Gama Bharat आया। चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डी गामा भारत आया।
डचों ने पुर्तगाली शक्ति को समाप्त कर 1641 ईस्वी में माल्टा पर अधिकार किया। डचों ने पुर्तगाली शक्ति को समाप्त कर 1641 ईस्वी में माल्टा पर अधिकार किया। डचों ने पुर्तगाली शक्ति को समाप्त कर 1641 ईस्वी में माल्टा पर अधिकार किया था। डचों ने पुर्तगाली शक्ति को समाप्त कर 1641 ईस्वी में माल्टा पर अधिकार किया था। कर्नाटक का प्रथम युद्ध 1746 से 48 ईस्वी तक। कर्नाटक का प्रथम युद्ध 1746 से 48 ईस्वी तक। कर्नाटक का प्रथम युद्ध 1746 से 48 ईस्वी तक। और कर्नाटक का द्वितीय युद्ध गवर्नर जो है डुप्ले के द्वारा हुआ था। सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन ईस्वी तक। कर्नाटक का द्वितीय युद्ध गवर्नर डुप्ले के द्वारा सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन के तक हुआ था। कर्नाटक का द्वितीय युद्ध सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन तक और कर्नाटक का प्रथम युद्ध सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस तक। डुप्ले को फ्रांस वापस बुलाया गया सत्रह सौ चौवन में। डुप्ले को फ्रांस वापस बुलाया गया सत्रह सौ चौवन में। डुप्ले को फ्रांस वापस बुलाया गया सत्रह सौ चौवन में। सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में फ्रांसीसियों को उनकी वस्तुएँ वापस की गई थीं। सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में फ्रांसीसियों को उनकी वस्तुएँ वापस की गई थी। सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में फ्रांसीसियों को उनकी वस्तुएँ वापस की गई थीं। लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर जनरल सत्रह सौ अट्ठानबे से अठारह सौ पाँच ईस्वी तक बना हुआ था। लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर जनरल सत्रह सौ पाँच ईस्वी से अठारह सौ, सत्रह सौ अट्ठानबे से अठारह सौ पाँच ईस्वी तक। लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर जनरल सत्रह सौ अट्ठानबे से अठारह सौ पाँच ईस्वी तक बना था। लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर जनरल सत्रह सौ अट्ठानबे से अठारह सौ पाँच ईस्वी तक बना हुआ था। लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर जनरल सत्रह सौ अट्ठानबे से अठारह सौ पाँच, सत्रह सौ अट्ठानबे से अठारह सौ पाँच ईस्वी तक लॉर्ड वेलेजली भारत का गवर्नर जनरल बना था।